परमपरा में धर्म बसता है और परमपरा ये ही धर्म को संभालने का कारे करती है ये सत्य है पर क्या केवल परमपरा ही धर्म है विचार कीजिए सत्य तो ये है कि जिस प्रकार पाशान में शिल्प होता है उसी प्रकार परमपरा में धर्म होता है इस पत्थर बेशिल्प है, ये पत्थर शिल्प नहीं शिल्प को जागर करने के लिए उसे तोड़ना पड़ता है अनावश्यख भागों को दूर करना पड़ता है ठीक उसी प्रकार परमपराओं में धर्म थूंदना पड़ता है जिस प्रकात इंद्र पूजा की परंपरा को तोड़ कर गौवर्धन पूजा का धर्म ना ढूंडा जाता तो यादों को उनकी मुक्ति का मार्क नहीं मिल पाता अर्थात, परंपरा को पूर्टा छोड़ देने वाला धर्म से वंचित रह जाता है और परंपरा का अंध अनुकरन करने वाला भी धर्म को प्राप्त नहीं कर पाता कहते हैं हंस के पास नीर्ख शीर विवेक होता है दूध में निले पानी को छोड़ कर केवल दूध ही ग्रहन करता है तो क्या सच्चा धर्म प्राप्त करने के लिए व्रदे में ज्यान से जन्मा विवेग आवश्यक है और ऐसे विवेग के बिना जिसे धर्म मान भी लिया जाए जो वास्तव में धर्म ना भी हो ऐसा भी तो हो सकता है